नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yojana online 4u पर। आज फिर आप सभी के लिए एक बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप एक पेंशन लाभार्थी है तो यह जानकारी आपके लिए है, क्योंकि 1 अगस्त 2024 से केंद्र सरकार कई बड़े नियमों में बदलाव करने जा रही है। वहीं पेंशन धारकों के लिए भी सरकार बड़ी खुशखबरी जारी करने जा रही है। यानी कि 1 अगस्त 2024 से सरकार पेंशन नियमों में भी बदलाव करने जा रही है। अब यह बदलाव कौन-कौन से होंगे और इन बदलाव से पेंशन लाभार्थियों को क्या लाभ मिल सकता है, उसके बारे में भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। चाहे आपकी वृद्धावस्था पेंशन हो, divyang pension हो या फिर आप vidhwa pension का लाभ ले रहे हो, इन नियमों का सभी को लाभ मिल सकेगा। यानी कि अगर सरकार यह बदलाव कर देती है तो पेंशन लाभार्थियों की बल्ले बल्ले हो जाएगी। जी हाँ, पेंशन धारकों की बल्ले बल्ले हो जाएगी। यह एक बड़ी खुशखबरी जारी होने जा रही है। अब सरकार किन नियमों पर फोकस कर रही है, किन नियमों को बदलने जा रही है, तमाम जानकारी आपको दी जाएगी। बस आप बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, पेंशन को लेकर सरकार की तरफ से बड़ी खबर निकल कर आ रही है। पेंशन लेने वाले लाभार्थियों के लिए सरकार बड़ी खुशखबरी जारी करने जा रही है। आपको बताना चाहेंगे कि 1 अगस्त 2024 से सरकार दो बड़े नियमों में बदलाव करने जा रही है। अब यह कौन-कौन से नियम सरकार बदल सकती है, चलिए उसके बारे में जान लेते हैं, जिससे पेंशन लाभार्थी खुशी से झूम उठेंगे। यानी कि पेंशन धारकों को अपनी पेंशन के लिए अब कई कई महीने तक इंतजार करना नहीं पड़ेगा। देखिए, आपको बता दें कि सरकार ने पेंशन का पैसा जारी करना अब से करीब 20 या फिर 25 दिन पहले शुरू कर दिया था, लेकिन अभी भी काफ़ी ऐसे पेंशन लाभार्थी हैं जिनके बैंक खाते में पेंशन का पैसा ट्रांसफ़र नहीं हो पाया है। तो अगर सरकार यह नियम बदलती है तो सभी पेंशन लाभार्थियों की समस्या समाप्त हो जाएंगी। यानी कि पेंशन लाभार्थियों को आप कह सकते हैं कि एक तोहफा मिल जाएगा।
अब दोस्तों देखिए, जिन पेंशन लाभार्थियों की पेंशन रुकी हुई भी है उनके लिए भी यह एक सोने पे सुहागा है, यानी कि उनकी रुकी हुई पेंशन भी उनके अकाउंट में सरकार ट्रांसफ़र कर देगी। अब कौन-कौन से बदलाव सरकार करने जा रही है, चलिए उनके बारे में भी जान लेते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, अब सरकार 1 अगस्त से कौन-कौन से पेंशन नियमों में दो बड़े बदलाव कर सकती है, यह जानना सभी पेंशन लाभार्थियों के लिए बहुत ही जरूरी है, क्योंकि सभी पेंशन लाभार्थी चाहते हैं कि उन्हें अधिक समय तक पेंशन का इंतजार ना करना पड़े, उन्हें सही समय पर पेंशन का पैसा मिलता रहे और वह अपने जीवन को व्यतीत करते रहें। क्योंकि आप सभी भली भांति जानते होंगे कि बुजुर्ग व्यक्ति भी कार्य करने में असमर्थ रहते हैं और जो दिव्यांग है, जिनकी दिव्यांगता 40% है, वह भी कार्य नहीं कर पाते हैं, कमाई नहीं कर पाते हैं। साथ ही जो विधवा महिलाएं होती हैं, जिनके परिवार में कोई आय का स्रोत नहीं है, वह महिलाएं भी काफ़ी परेशान रहती हैं। तो इसलिए सरकार ने यह पेंशन योजना शुरू की है जिससे कि पेंशन लाभार्थी को पेंशन का पैसा मिल सके, लेकिन सही समय पर यह भी उन तक नहीं पहुंच पा रहा है। देखिए, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कई बड़े राज्यों में, कई बड़े राज्य सरकार द्वारा पेंशन नियमों में पहले ही बदलाव कर दिया है, यानी कि जिन राज्यों में 3 महीने के बाद पेंशन मिल रही थी, अब वहां पर हर महीने पेंशन का पैसा मिलना शुरू हो चुका है। लेकिन एक और बड़ा राज्य है, देखिए अगर इन राज, इस राज्य में से आपका राज्य नहीं है, यानी कि यह राज्य आपका नहीं है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा कि आप किस राज्य में निवास करते हैं और आप कौन सी पेंशन का पैसा ले रहे हैं, कौन सी पेंशन का लाभ ले रहे हैं। अब दोस्तों एक और बड़ा राज्य है जिनमें सरकार 3 महीने के बाद पेंशन का पैसा ट्रांसफर कर रही है और दोस्तों 3 महीने तक ही पेंशन लाभार्थियों को इंतजार करना पड़ता है और वह राज्य आपका है उत्तर प्रदेश राज्य। जी हाँ, इस राज्य में सरकार बहुत ही जल्द 1 अगस्त यानी कि 1 अगस्त 2024 से दो बड़े बदलाव कर सकती है। दोस्तों आपको बता दें कि सबसे पहले तो जो पहला बदलाव है वह है पेंशन टाइमिंग को लेकर, यानी कि जिन पेंशन लाभार्थियों को या फिर आप कह सकते हैं कि जो पेंशन पेंशन धारकों को 3 महीने के बाद मिलती है, अब वह सरकार हर महीने पेंशन देना शुरू कर सकती है। हर महीने उनके अकाउंट में पेंशन ट्रांसफ़र की जाएगी अगर सरकार यह बदलाव करती है। अब दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि सरकार द्वारा एक और बड़ा बदलाव हो सकता है।
और वह दूसरा बड़ा बदलाव क्या है वह भी जान लीजिए। देखिए, अगर सरकार हर महीने पेंशन देना शुरू करती है तो लाभार्थियों की पेंशन में हर महीने के अनुसार पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी भी हो सकती है। यानी कि जो अभी हाल ही में पेंशन मिल रही है प्रति माह, यानी कि एक हज़ार रुपये के अनुसार जो पेंशन दी जा रही है वह सरकार बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपये कर सकती है। तो यह दो बड़े बदलाव हैं जो सरकार कर सकती है, चाहे आपकी वृद्धावस्था पेंशन हो, divyang pension हो या फिर आप vidhwa pension का लाभ ले रहे हो। यह लाभ सभी पेंशन लाभार्थियों को मिल सकेगा। अब दोस्तों, अगर सरकार यह दो बड़े बदलाव कर देती है तो यह 1 अगस्त के बाद, यानी कि सरकार दो बड़े बदलाव जो करेगी यह 1 अगस्त को कर सकती है। और दोस्तों, यह पता तभी चल सकेगा कि दो बड़े बदलाव में क्या बदलाव होता है या फिर और भी इसमें बदलाव किए जाते हैं, जैसे कि आपकी पेंशन को बढ़ाने के लिए, या फिर अगर सरकार हर महीने पेंशन देना शुरू नहीं करती है तो इस पेंशन में बढ़ोतरी भी हो सकती है, जिससे यह पेंशन बढ़कर चार हज़ार पाँच सौ रुपये भी की जा सकती है। अब दोस्तों, यह पता 1 अगस्त 2024 के बाद ही चल पाएगा कि कौन-कौन से नियम सरकार बदलने जा रही है। आपको बता दें कि इसको लेकर हालांकि अभी तक कोई अधिकारी बयान जारी नहीं किया गया है, लेकिन जो हमें हाल ही में जानकारी मिली है उसके अनुसार दोस्तों सरकार यह बड़ा फैसला ले सकती है, क्योंकि आप सभी जानते ही हैं कि हर महीने की पहली तारीख को राज्य सरकार और केंद्र सरकार नियमों में बदलाव करती है। इस बार भी कई बड़े नियम बदलने जा रहे हैं जिनका असर सीधा आम लोगों की जेब पर पड़ सकता है या फिर उन नियमों से पेंशन लाभार्थियों को खुशी भी मिल सकती है। 1 अगस्त 2024 से कई बड़े नियम बदल जाएंगे और उसमें पेंशन नियम भी शामिल हो सकता है। यदि आपका कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। और आपसे ज़्यादा से ज़्यादा हम छोटा सा निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी आपका सवाल है तो सवाल करिएगा, आप सभी के सवाल के जवाब दिए जाएंगे। और आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा कि आप कौन से राज्य के अनुसार पेंशन ले रहे हैं और आपकी पेंशन का नाम क्या है, वृद्धावस्था है, दिव्यांग है, फिर आप vidhwa pension ले रहे हैं। मिलते हैं अपने स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।